आखिर क्या है यह हिट एंड रन का नया कानून और इसका क्यों इतना बवाल मचा है आए यही जानने के लिए मागए है एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद है दिलीब जी और जिनसे में तमाम टॉपिक पी भी बात कर चुके हैं आए इस पी भी बात करते हैं क्या है यह क्यों इस पर बवाल हो रहा है अपकर बहुत स्वागत है थांक यू अंजली जी है कि कानून क्या है को इतना चर्चित है कानून चर्चित इस लिए है कि जो इंडियन पीनल को रिपील करके नया भारतियी नया सहीता लाई जा रही है भारत सरकार के द्वारा उसमें सेक्शन 106 मे इंसर्शन किया गया है कि अगर कोई ट्रक ड्राइवर हिट करके और बिना पुलिस की इनफॉर्म की भाग जाता है तो उसको एक बड़ा क्राइम माना जाएगा और उस क्राइम के लिए जो पहले छे महीने की सजा और एक हजार रुबे फाइन हुआ करता था उसको अब दस सा होते हैं जो ट्राइवर के कंट्रोल में नहीं होते हैं तो हर क्राइम को एक ही नजर से देखना इसी बात को ले करके अजिटेशनी ड्राइवर's के अंदर और इसको कॉगनिजेबल ओफिंस कर दिया गया है नउन बेले बिल कर दिया गया क्या का मतलब है कि पुलिस ऑनस्प इतना सजा बढ़ा देना, इतना फाइन बढ़ा देना, इसी बात को लेकर के ट्रुक डाइवर थोड़ा सा परेशान है और परेशानी का कारण है भी। सर क्योंकि अभी बस जो ड्राइवर और कंडेक्टर से उन्होंने बात हमसे हमनों से बात की तो उनका कहना था कि ऐसे तो नौकरी हमें छोड़ना पड़ेगा क्योंकि कौन अपनी जान पर इसक लिए करके ऐसे करेगा देखिर रिस्क तो कभी-कभी होगा लेकिन जो एक प्रत दी गई है ट्रक डाइवर्स के लिए तो ये उनको परिशान करने का माद्यम हो सकता है सजा भी मिलेगी और उनको परिशान करने का माद्यम भी भड़ेगा तो उनके लिए डबल परिशानी है यानि एक दर तो इनके पास सजा का है दूसरा जुरुमान का और तीसरा पुलिस की प्रताडना का भी है बिल्कुल है क्योंकि पुलिस की प्रताडना सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि जब पुलिस को ही सारी पावर्स हो जाएंगी कोट के सामने मामला जाएगा ही नहीं तो ये पुलिस के discretion पर हो जाएगा कि वो किसको पकड़े और किसको छोड़े बट ये हाँ ये जरूर है कि चुकि ये hit and run का मामला है तो इस case में पुलिस इतना misuse of power नहीं कर पाएगी क्योंकि उसको कोई दो राय नहीं है बहुत सारे बदलाव किये गया है और कानून में अच्छे बदलाव भी किये गया है जैसे बहुत सारे क्योंकि जब यह आपका IPC बनाता तो भारत की आजादी से पहले 18 में मनाता ठारा सो में बनाता और तब की situation और आज की situation क्राइम का स्वरूब चेंज हो चुका है क्राइम के क्राइम के जो माद्य हमते वो चेंज हो चुके हैं तो अब बहुत सारी चीज़ों को जो आज की हिसाब से जरूर थी उनको भी कवर किया गया है बहुत सारी चीजों को सुधार की नजर से भी देखा गया है तो अच्छा है मतलब भारते नाय सहिता जो बनाई जा रही है अल्मोस्ट 90% चीजे वही हैं जो IPC में थी जो 10% बदलाव हैं वो बदलाव आज के समय की मांग हैं और होने चाहिए थे